हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे, उम्मीद करते हैं कि आपकी पढ़ाई चल रही होगी। तो चलते हैं, आज हम नया टॉपिक लेके आए हैं आपके लिए यहाँ पे एंजाइम। ये है आपका इंट्रोडक्टिव पार्ट, यानी फर्स्ट पार्ट एंजाइम के सारे जो फीचर्स हैं, जो उसके अ, पूरे कैरेक्टर्स हैं, सबको हम लोग यहाँ पे जस्टिफाई कर लेंगे। फिर उसके बाद हम लोग बारी बारी से हर एक टॉपिक को डिटेल करेंगे, चाहे उसके मॉडल हो, मॉडल के बारे में बात करें, चाहे हम उसके स्पेशल एक्शन मैकेनिज्म की बात करें, चाहे हम कोएंजाइम की बात करें, Cofactor की बात करें, एंजाइम से रिलेटेड जितने भी फैक्टर्स हैं सबको हम बारी बारी से डील करेंगे अपने क्लास में। आज की क्लास में हम केवल डील करने जा रहे हैं छोटे-छोटे पॉइंट, जैसे उनके जितने भी फंडामेंटल पार्ट्स हैं सबको। आपको इस वीडियो को देखने के बाद एंजाइम से जुड़े जितने भी रिलेटिव मटेरियल्स हैं वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो अ, तैयार हो जाइए आप नोट्स करने के लिए हमारे साथ अपने यूट्यूब चैनल VNR classes के साथ मैं फिर उपस्थित हूं, आपका अपना प्रहलाद सिंह। तो चलते हैं, देखते हैं क्या कहता है हमारा आज का एंजाइम। काफी बच्चे लगातार कह रहे हैं कि सर एंजाइम के बारे में बताइए। तो एंजाइम हमारे पास यहाँ पे है पार्ट वन, एंजाइम का पार्ट वन के बारे में बात करेंगे और पार्ट वन में हम लोग सारे सिग्निफिकेंस और उसके पूरे कैरेक्टर्स को जस्टिफाई कर लेंगे। ओके, यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे अ, एप्लीकेशन से अपने कोर्सेज के रूप में, तो हमारे वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है मैंने, वहां पे जाके हमारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड करके वहां पे आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं अच्छे तरीके से। स्क्रीन पे नंबर चल रहा होगा, उसके माध्यम से भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं, यहाँ पे बात करते हैं छोटे छोटे पॉइंट्स की आज के सेशन प्लान की, कि आज के सेशन प्लान में हमको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, सबके बारे में डिटेल कराया जाएगा। ठीक, तो ये आ, बड़ा ध्यान से देखना क्योंकि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे आज के क्लास में हमको क्या सीखने के लिए मिलेगा। नंबर फर्स्ट, हम लोग एंजाइम के जनरल कैरेक्टर्स को पढ़ लेंगे कि आखिरकार एंजाइम क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं, क्या फंडामेंटल इनका पार्ट्स होता है उनके बारे में। उसके बाद एंजाइम के स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, एंजाइम कैसे बनते हैं, इनके बारे में बात करेंगे। फिर एंजाइम के नॉमेनक्लेचर में मेन इंपॉर्टेंस रोल किसका होता है उनको देखा जाएगा। फिर एंजाइम के फंक्शंस की बात करेंगे। फिर एंजाइम की जो एस्पेसिटी होती है उनके बारे में बात कर लेंगे। उसके बाद हम फैक्टर इफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी जो होती है, एंजाइम की एक्टिविटी में ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो लगातार एंजाइम को पेनिट्रेट करते रहते हैं या फिर उसको एक्साइटेड करते रहते हैं या फिर उसको स्पंदन करते हैं, यानी स्टिमुलाई का वर्क करते हैं। तो सबके फीचर्स को बारी-बारी से देखेंगे। यानी आज की क्लास में कुल छह फीचर्स हैं हम जिसके साथ पूरा कंप्लीट करने वाले हैं ये लेक्चर क्लास। तो चलते हैं। यदि आपको बता दें, यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नंबर बढ़ाओ, एक मिलियन बढ़ाओ स्टूडेंट, एक मिलियन। देखो मैंने बोला था कि एक लाख होने के बाद स्टूडियो दूंगा, तो बड़ा सारा प्यारा सा स्टूडियो आपके लिए बना रखा हूं मैंने अपने पैसे से। यूट्यूब का पैसा बहुत ही कम आता है, लेकिन मैं अपने इंटर कॉलेज में जहां पढ़ाता हूं वहां से पेमेंट रिसीव करने के बाद आपका ये इतना बड़ा स्टूडियो बना के लोनिंग भी लिया मैंने, ताकि स्टूडियो ढंग से काम कर सके। अब बचती है आपकी बारी, आप इसको वन मिलियन पहुंचाओ, ये बनाओ इंडिया की टॉप Zoology की बड़ी फैक्टर, बड़ी सी टीम, सबसे बड़ी टीम बनाओ, ताकि हम और लोगों के साथ अपने बायोलॉजी के अदर जो पार्ट्स हैं, Botany है, Chemistry है और फिजिक्स है, मैथ है, बीएससी एमएससी के, मैं उनको भी ला सकूं और उनको भी अच्छे तरीके से पेमेंट दिया जाए और वो भी आके यहाँ पे पढ़ाने लगे। बात करेंगे यहाँ पे एंजाइम, आखिरकार एंजाइम क्यों और कैसे, इनको बड़ा देखना जरूरी है। ठीक, अभी देखा जाता है तो एंजाइम मेन इनका जो कैरेक्टर है स्टूडेंट, पहले फीचर्स में हम देखें तो यूजुअली जो होते हैं वो प्रोटीन्स होते हैं, यानी एंजाइम जो होते हैं वो क्या होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं। और ये स्पेशली एक्ट करते हैं कैस की तरह, कैटालाइज्ड की तरह, यानी जो उत्प्रेरक होते हैं उसकी तरह एक्ट करते हैं। स्पेशली किस पे, एक विशेष बायोलॉजिकल केमिकल रिएक्शंस जो होते हैं, क्या होते हैं, बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं, उन पे ये लगातार क्या करते हैं, कैटालिसिस की तरह एक्ट करते हैं। तो आपसे प-, कभी पूछा कोई या कभी कोई पूछे या फिर बताना हो तो आपको सिंपल तरीके से बता सकते हो कि जो एंजाइम्स होते हैं केमिकली नेचर से देखा जाए तो एक टाइप के प्रोटीन्स होते हैं। क्या, केमिकली नेचर से देखा जाए तो एक टाइप के प्रोटीन्स होते हैं, और ये ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो हमारे बायोकेमिकल रिएक्शंस, किसमें, बायोकेमिकल रिएक्शंस में कैटालिसिस की तरह काम करते हैं। कैसे, कैटालिसिस यानी उत्प्रेरक की तरह काम करते हैं और उन, अ, रिएक्शंस को, बायोलॉजिकली रिएक्शंस को कंप्लीट कराने में हेल्प करते हैं। पॉइंट नंबर टू की बात करेंगे इसी जगह, कह रहा है कि जितने भी सेल्स होते हैं, each cell in the human body, यानी ह्यूमन बॉडी की बात करें, ह्यूमन बॉडी में लगभग एक हजार से ज्यादा, कितना, ह्यूमन बॉडी की बात करें, ह्यूमन सेल बॉडी तो छोड़ दो भैया, हम ह्यूमन सेल की बात करते हैं, ह्यूमन सेल में एक हजार से ज्यादा के ज्यादा, कितना, एक हजार से ज्यादा एंजाइम पाए जाते हैं। तो ये पहली बार आपको देखने के लिए मिलेगा हमारे प्लेटफॉर्म पे, तो ध्यान देना, हमारी जो ह्यूमन सेल्स होती है, क्या होती है भैया, जो ह्यूमन सेल्स होती है, यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे ह्यूमन सेल की बात कर रहा है। ह्यूमन जो सेल्स होते हैं, ह्यूमन सेल के अंदर एक हजार से ज्यादा यहाँ पे एंजाइम देखने के लिए मिल जाते हैं। चाहे हम बात करें ग्लाइकोलिसिस की, क्रेब्स साइकिल्स की, माइटोकॉन्ड्रिया के साथ हम बात करेंगे और हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के, और हम बात करेंगे चाहे हम लोग ट्रांसलेशन की बात करें, ट्रांसक्रिप्शन की बात करें, तो वहां पे अलग-अलग मैकेनिज्म कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जो हमारे कहीं ना कहीं एंजाइम ही होते हैं। तो ध्यान देना, जो एक सिंगल ह्यूमन सेल्स होते हैं, प्रत्येक ह्यूमन सेल्स के अंदर हम लोग एक हजार से ज्यादा डिफरेंट टाइप्स के एंजाइम को देख सकते हैं या फिर देखा जाता है। तो अगले बोल रहे हैं इसमें एवरी रिएक्शंस, यानी प्रत्येक रिएक्शन जो, अ, डिफरेंट टाइप्स के रिएक्शन हो रहे हैं उसमें हर एक रिएक्शंस की बात कर रहा है, वहां पे सेल के लिए रिक्वायर्स होते हैं क्या, स्पेशली एंजाइम, यानी अलग अलग मैकेनिज्म्स के लिए, अलग अलग एक्टिविटी के लिए, अलग अलग टाइप्स के हमको क्या चाहिए, सेल के और अंदर, ध्यान देना सेल के इनसाइड की बात कर रहा है, सेल के इनसाइड वहां पे डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए, डिफरेंट डिफरेंट टारगेट वर्क के लिए स्पेशली टारगेट एंजाइम चाहिए होते हैं। और वो एंजाइम जैसे हम लोग बात करेंगे हमारे बॉडी में और डीएनए का काम चल रहा है, उसके मरम्मत चल रही है, मैसेजिंग चल रहा है, वहां पे पॉलीमरेज लगेंगे, तो पॉलीमरेज फर्स्ट सेकेंड थर्ड जो लगते हैं वो लगातार वर्क कर रहे हैं। वैसे ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम लोग कहीं ना कहीं डाइजेशन कर रहे हैं, वहां पे हमारे पेप्सिन लग रहे हैं, रेरिन लग रहे हैं, ठीक। तो ये कहीं ना कहीं ट्रिप्सिन है, इमाइलेस है, तो ये कहीं ना कहीं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो एंजाइम्स हैं वो स्पेशली अलग अलग वर्किंग के लिए जाने जाते हैं और ये अलग अलग वर्किंग करते भी हैं, ये चीज ध्यान देना। तो क्या कह रहा है कि डिफरेंट टाइप्स के हमारे प्रत्येक रिएक्शंस के अंदर जो हमारे सेल के अंदर होते हैं उनके लिए रिक्वायरमेंट होता है स्पेसिफिक क्या होता है, एंजाइम्स होते हैं, यानी विशेष एंजाइम्स होते हैं विशेष अभिक्रिया के लिए, रिएक्शंस के लिए। अगला कह रहा है कि मोस्ट एंजाइम और ग्लोबुलर प्रोटीन, यानी जितने भी एंजाइम्स होते हैं उसमें वो गोलेकार प्रोटीन से बने होते हैं, यानी जो ग्लोबुलर प्रोटीन्स होते हैं उसके संरचना के बाद ही बनते हैं। जैसे हमारे ग्लोबुलर प्रोटीन का एक बढ़िया एग्जांपल लेना है तो हमारे पास हीमोग्लोबिन है, आप हीमोग्लोबिन को देख सकते हो। हीमोग्लोबिन मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट दिखाता है किसका, ग्लोबुलर प्रोटीन्स का। तो आप ग्लोबिन प्रोटीन का नाम सुने होंगे, जस्ट वही काम कर रहा है कि जितने भी मैक्सिमम नंबर ऑफ कह रहा है मैक्सिमम नंबर ऑफ जो एंजाइम्स हैं वो ग्लोबुलर प्रोटीन्स के ही बन रहे हैं। लगभग लगभग हम बात करें तो 96% जो हमारे एंजाइम्स होते हैं वो ग्लोबुलर प्रोटीन से ही मिलकर बनते हैं, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। वहीं बात करते हैं ये फ्लो एंजाइम और मोड ऑफ आरएनए, या क्या कह रहा है ये फ्लो एंजाइम और आरएनए, यानी कुछ जो एंजाइम्स होते हैं वो किसके बने होते हैं, आरएनए के बने होते हैं। तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, एमसीक्यू पूछता है। डीएनए की बात करें तो नहीं ध्यान देना, ये किसकी बात कर रहा है, आरएनए की बात कर रहा है कि कुछ एंजाइम जो होते हैं वो आरएनए के बने होते हैं। वही बात करेंगे अगला, catalyse biochemical reactions involve nucleic acid, यानी कहने का मतलब यहाँ क्या है, जो न्यूक्लिक एसिड से जितने भी संयुक्त जैविक प्रक्रियाएं होती हैं, क्या होती हैं, जैविक प्रक्रियाएं होती हैं। यानी जब हमारा डीएनए एंड आरएनए की बात कर रहा है, खासकर डीएनए की बात करें, जब हम डीएनए को देखा जाता है तो वहां पे जो भी मैकेनिज्म्स होते हैं, क्या जो भी मैकेनिज्म्स होते हैं, कौन से मैकेनिज्म होंगे भैया, वहां पे बायोकेमिकल मैकेनिज्म होता है। और ये बायोकेमिकल मैकेनिज्म्स के लिए हमारे कैटालाइज के रूप में कहीं ना कहीं एंजाइम लगातार वर्क करते हुए नजर आएंगे। वहीं बात करें नंबर सेवन की, नंबर सेवन कह रहा है कि जो एंजाइम्स होते हैं वो हमारे बॉडी के अंदर क्या है, जो एंजाइम्स होते हैं, एंजाइम जो प्रोटीन होती हैं वो हमारे बॉडी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की जो एक्टिविटी होती है उससे लगातार गुजरते रहते हैं और वहां से लगातार वो वर्क करते रहते हैं। इसके बारे में आपसे बताया जा रहा है।
आ गया, आ रहा है ना? पहले बताओ कहाँ से हो, कहाँ पढ़ रहे हो, ठीक, पढ़ाई में मजा आ रहा है कि नहीं, अपना नाम बताओ, कमेंट करो, लगातार कमेंट करो ताकि हम भी आपसे कनेक्ट हो सके और अच्छे तरीके से जुड़ सके। जल्द ही आप पेपर दे लो सारे बच्चे, फिर लाइव सेशंस लेके आएंगे। अब हम लोग तैयार हैं अपने पूरे हाथों को फैला के, वो शाहरुख खान वाला देखे हो ना, ये वाला फील करके आएंगे तो मजा आएगा। हम लोग अभी वीडियो रिकॉर्डेड कर रहे हैं। आगे आठवें नंबर की बात करें, आठवें नंबर में जो एंजाइम कह रहा है उसकी बात करेंगे यहाँ पे डीनेचुरेशन की। एंजाइम डीनेचुरेशन आप पीएच एंड टेम्परेचर चेंजेस, यानी एंजाइम को कब आप डीनेचुरेशन में तोड़ सकते हो, क्या तोड़ सकते हो, उनके लिए फीचर चाहिए क्या, ऑप्टिमम टेम्परेचर एंड प्रेशर। क्या ऑप्टिमम टेम्परेचर एंड प्रेशर से जब हम ऊपर जाते हैं, जो हमारे एंजाइम्स होते हैं वो वर्किंग कम कर देते हैं, डीनेचुरेट हो जाते हैं। ये चीज याद रखना। कब कब डीनेचुरेट होते हैं एंजाइम, आपसे पूछा जाए कि एंजाइम कब डीनेचुरेट होते हैं तो आपको बताना होगा जब वो optimum temperature and optimum pressure से ऊपर प्रेशर चला जाए या ऊपर टेम्परेचर चला जाए, जो हमारे एंजाइम्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, डीनेचुरेट हो जाएंगे। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, ठीक हो गया प्यारे। अगला नंबर नाइन की बात कर रहा है, कह रहा है ये पर्सन और यहाँ पे सफरिंग हाई फीवर रन, यानी हाई फीवर या तेजी से बुखार हुआ है बच्चे को, आ, तेजी से बुखार हुआ हो या फिर वो बीमार हो तो भी यहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जाता है कि जो एंजाइम्स होते हैं, क्या तेजी से बुखार होते हैं और या बाकी चीजें होती हैं, तो एंजाइम काफी कर, कर विकृति होने लगते हैं, यानी एंजाइम वहाँ पे डीनेचुरेट होने लगते हैं। जैसे आपको बुखार हो गया, आपको भूख नहीं लग रहा है, तो हमारे बॉडी के, हमारे एलिमेंट्री कैनाल के बाकी जितने भी एंजाइम्स हैं लगातार वो वर्किंग डाउन कर देता है। और आपको बता दूं कि जितने भी एंजाइम्स होते हैं वो एक्सोक्राइन जो ग्लैंड्स होते हैं हमारे बॉडी के, वहां से लगातार सिक्रेट होते रहते हैं। हमारे बॉडी फंक्शंस की बात कर रहा हूं मैं, सेल की बात नहीं कर रहा हूं। हमारे बॉडी में एंजाइम जो होते हैं वो एक्सोक्राइन ग्लैंड जो होते हैं वहां से सिक्रेट होते हैं, और जो हार्मोन्स होते हैं हमारे बॉडी में वो कहीं ना कहीं एंडोक्राइन ग्लैंड से सिक्रेट होते हैं। प्यारे याद रहेगा ना मिलॉर्ड, नोट किया जाए, नोट किया जाए। तो ये हमारे नाइन टॉपिक रहे। इन नाइन टॉपिक में हमने अच्छे तरीके से देखा कि खासकर हमको क्या पढ़ना है अपने एंजाइम्स के बारे में इस पूरे पॉइंट्स में। आगे चलते हैं, आगे बढ़ेंगे क्योंकि स्लाइड बड़ा लंबा है, ठीक। आगे बात करें, यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस हैं। मैंने पांच डेफिनेशंस पांच अलग-अलग टाइप्स के एंजाइम के बारे में बता रखा है, उनको बड़ा ध्यान से देखना है। यही पांच एंजाइम आगे चल के बड़े-बड़े क्लास बनेंगे एमएससी में, ठीक। आगे देखो, आ, नंबर पहले की बात कर रहा है the enzyme, यानी सिंपल जो एंजाइम्स होते हैं उनको क्या बोलेंगे, वो बोलते हैं प्रोटीन ओनली। क्या होते हैं, प्रोटीन ओनली होते हैं। और ये हमारे, अ, इनकी जो फैसिलिटी होती है वो केमिकल रिएक्शंस कराने की होती है, यानी जो हमारे नॉर्मल, अ, एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन्स के बने होते हैं और लगातार वो क्या करते हैं, रासायनिक प्रक्रियाओं में सुविधाजनक भाग लेते हैं। वहीं बात करेंगे कोएंजाइम, ये काफी बच्चों में है। जो कोएंजाइम होता है वो कंपाउंड डिराइव होता है, किससे डिराइव होता है, विटामिन से। किससे, विटामिन से। एग्जांपल NAD+ यानी निकोटिनामाइड एडेनिन जो आयंस हैं उनके बारे में बात करेंगे।
और दैट एसोसिएट होते हैं किसके साथ, एंजाइम के साथ, और वो आगे चल के केमिकल रिएक्शंस करते हैं। यानी ये कह सकते हो सिंपल तरीके से कि जो कोएंजाइम्स होते हैं एक विटामिन के से व्युत्पन्न होते हैं, क्या किसी एक विटामिन से व्युत्पन्न होते हैं, और विटामिन से व्युत्पन्न होने के बाद, क्या विटामिन से व्युत्पन्न होने के बाद ये कहीं ना कहीं क्या करते हैं, सहायता प्रदान करते हैं किसको, हमारे केमिकल रिएक्शंस में। यानी सबसे सिंपल तरीके से है, कभी पूछा जाए कोएंजाइम क्या है, कुछ बता देना कोएंजाइम एंजाइम का डिराइव मटेरियल, एंजाइम और प्रोटीन, सॉरी एंजाइम और जो हमारे विटामिन होते हैं उनके डिराइव मटेरियल होते हैं, डिराइव कंपाउंड्स होते हैं जो केमिकल रिएक्शंस में लगातार काम करते हैं। ठीक, आगे बात कर रहा है Cofactor. Cofactor किसके साथ बोल रहा है, जो हमारे पास Cofactor होते हैं वो एंजाइम के साथ जुड़ते हैं। क्या डिफरेंट टाइप्स के हमारे मेटल आयन, क्या जब मेटल आयन डिफरेंट टाइप्स के मेटल आयन जब हमारे एंजाइम से जुड़ जाते हैं तब वहां पे वो Cofactor बनाते हैं। ठीक, क्या बनाते हैं, Cofactor बनाते हैं, और जो केमिकल रिएक्शंस में लगातार क्या करेंगे प्यारे, काम करेंगे। क्या करेंगे, केमिकल रिएक्शंस में लगातार काम करेंगे। तो ध्यान देना, यदि Cofactor कभी आ रहा है, क्या आ रहा है Cofactor, क्लिक पॉइंट बता रहा हूं, ज्यादा रट्टा नहीं मारना है मेरे को, या आपको भी रट्टा नहीं मारना है, बस एक ही लाइन बताना है कि हमारे पास यदि कोएंजाइम होगा तो विटामिन के साथ वो डिराइव होगा, यदि हमारे पास Cofactor होगा तो मेटल आयन के साथ डिराइव होगा, याद रखना चाहिए। आगे बात कर रहा है Apoenzyme. Apoenzyme क्या है, protein is only part of enzyme, यानी जो प्रोटीन्स होते हैं यहाँ पे एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, यानी प्रोटीन के एक हिस्से होते हैं। क्या होते हैं, प्रोटीन के एक हिस्से होते हैं। यहाँ पे आइसोसाइट्रेट की बात कर रहा है या डिहाइड्रोजिनेस की बात कर रहा है, और ये देखा जाता है तो ये रासायनिक यानी जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं, केमिकल रिएक्शंस में सही तरीके से वर्क करते हुए आपको नजर आएंगे। कौन, हमारे Apoenzyme. क्या होते हैं, Apoenzyme. और ध्यान देना ये सबसे बड़ी चीज क्या है, जब हमारे पास ये कहां पे गया, Apoenzyme की बात कर रहा है, और आगे देखो ब्रैकेट में पॉइंट्स बता रहा है कि नॉट अ फंक्शनल एलोन, यानी भैया एपो जो एंजाइम्स होंगे उनमें खुद की कोई पर्सनालिटी नहीं होती। क्या खुद की कोई पर्सनालिटी नहीं होती, खुद की कोई क्षमता नहीं होती है, वो मतलब किसी न किसी के साथ मिलकर काम करेंगे। क्या किसी के साथ मिलकर काम करेंगे, किसके साथ, एडिशनल कोएंजाइम। भैया देख ले, कह रहा है यहाँ पे कि ये प्रोटीन्स होंगे, मतलब अमीनो एसिड जो होंगे, सॉरी अमीनो एसिड तो प्रोटीन ही होते हैं ना, हाँ ठीक, जो एंजाइम्स होंगे ये बने होंगे किसके, एक प्रोटीन पार्ट्स के बने होंगे, और ये हम देखा जाता है इनके लिए रिक्वायरमेंट होता है एडिशनल कोएंजाइम का। जब एडिशनल कोएंजाइम मिलाएंगे तब जाके केमिकल रिएक्शंस करेंगे। ये अकेले कभी भी रिएक्शन नहीं करते हैं। क्या करते हैं, अकेले कभी भी रिएक्शन नहीं करते। कभी पूछा जाए तो बता देना, कभी ऐसे मल्टीपल चॉइस में एमसीक्यू में ये पूछा जा सकता है। क्या एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपके लिए कि कभी बोल दिया जाए कि भैया बताओ ऐसा कौन सा एंजाइम का पार्ट है जो अकेले या फिर कह सकते हो जो वर्क अकेले नहीं कर पाता है उसको एक चेला चपाटी चाहिए ढेर सारा, तो वो कौन सा रहेगा? वो हमारा Apoenzyme रहेगा, उसके साथ एडिशनल होता है हमारे पास क्या? हमारा कोएंजाइम, याद रखना चाहिए। आगे हेलो एंजाइम की बात करेंगे, किसकी? हेलो एंजाइम की बात करेंगे। ये combination of apoenzyme and coenzyme. भैया देख ले, जब Apoenzyme और कोएंजाइम दोनों आपस में गठजोड़ बना ले, क्या बना ले? गठजोड़ कर ले, मिल जाए, मैच कर ले, जुड़ जाए, एडिशन हो जाए, तब जाके वो हेलो एंजाइम बनाते हैं। क्या बनाते हैं? हेलो एंजाइम बनाते हैं। तो ध्यान देना, ये अकेले काम करेगा, ये अकेले नहीं करेगा, उसके लिए कोफैक्ट मतलब कोएंजाइम चाहिए। क्या चाहिए? कोएंजाइम चाहिए। लेकिन अगला कह रहा है हेलो एंजाइम में क्या? कॉम्बिनेशन। क्या कह रहा है? कॉम्बिनेशन ऑफ द Apoenzyme, किसको? Apoenzyme एंड कोफैक कोएंजाइम, ठीक, और टुगेदर मिल जाएंगे तब जाकर वो केमिकल रिएक्शन कराएंगे, फंक्शनल रिएक्शंस कराएंगे, हम उन्हें हेलो एंजाइम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? हेलो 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 एंजाइम बोलेंगे, याद रहेगा, ठीक। आगे देखो एंजाइम के स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? एंजाइम के स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं। तो एंजाइम दो प्रकार के स्ट्रक्चर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, आगे डिस्कस भी करूंगा, पहले यहाँ पे छोटे छोटे पॉइंट्स की बात कर लें। नंबर फर्स्ट कह रहा है यहाँ पे सिंपल एंजाइम। किसकी बात कर रहा है? सिंपल एंजाइम। यहाँ पे क्या हो रहा है? कंपोज ओनली प्रोटीन्स के बने होते हैं। अगला बोल रहा है कॉन्जुगेट एंजाइम, जो कॉन्जुगेट एंजाइम में ये मेटल से बने होंगे। जैसे Cofactor की बात करेगा तो मेटल से, मतलब Cofactor मेटल आयन के साथ एंजाइम जुड़े होते हैं, और वहीं कोएंजाइम के साथ ढेर सारे विटामिन से डिराइव होते हैं, तो इन्हें हम कॉन्जुगेट प्रोटीन्स के नाम जानते हैं। अभी हमने कॉन्जुगेशन और ग्लाइको कॉन्जुगेशन के बारे में या कॉन्जुगेट के बारे में बताए थे। बात करेंगे यहाँ पे देखो कंपोज किससे किससे होते हैं भैया, ये जो कोएंजाइम होंगे ये कंपोज होते हैं Apoenzyme, किससे किससे? कॉन्जुगेट एंजाइम विदाउट Cofactor, ठीक, और प्रोटीन पार्ट कॉन्जुगेट एंजाइम, ठीक, ये चीज ध्यान देना। अगला बोल रहा है कोएंजाइम में क्या है, ठीक, Cofactor की बात कर रहा है कोएंजाइम, ठीक, यहाँ पे नॉन प्रोटीन पार्ट एक कॉन्जुगेट एंजाइम, यानी कोई भी दूसरा नॉन प्रोटीन जुड़ेगा किससे? कोएंजाइम ऑफ पार्ट से, वो Cofactor में भी और कोएंजाइम में भी, ध्यान देना। आगे कह रहा है कि the apoenzyme can not catalyse in reaction without cofactor, यानी भैया नोट कर लेना, मैं बार बार बोल रहा हूं इसको आप नोट करिएगा मिलॉर्ड। क्या नोट करिएगा? सेशन नंबर इतना कितना जो भी होगा, सेशन नंबर बायोलॉजी का छठा या सातवां है, उसमें जो Apoenzyme होगा वो कभी भी कैटलाइज की तरह काम नहीं करेगा और रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, किसके बिना? वो हमारे Cofactor के बिना, याद रखना चाहिए, ठीक। आगे कह रहा है कि the combination of the apoenzyme with the cofactor mark the conjugated enzyme. क्या करते हैं? Mark the conjugated enzyme functional, यानी भैया जब हमारे पास Apoenzyme के साथ वो मिल जाएंगे बना लेंगे, Cofactor ऐड हो जाएगा तो वो कॉन्जुगेट एंजाइम बना लेगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड एंजाइम ऊपर बोल रहा है। तो किसको किसको बोलेंगे, जब Apoenzyme के साथ Cofactor मिल जाएगा तब वो कॉन्जुगेट एंजाइम बन जाएगा। देखो हेलो एंजाइम की बात कर रहा है, कभी हेलो एंजाइम बोले तो क्या बोले, holo enzyme equal to apoenzyme plus cofactor. ये भी आप मिलॉर्ड नोट करेंगे, क्या करेंगे, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी लाइन आपके लिए बनती है, याद रहेगा। कमेंट करना जरूर कैसा लगा आज का क्लास, ताकि मजा आता रहे। द कह रहा था बायो बायोकेमिकली एक्टिविटी कॉन्जुगेटेड एंजाइम, यानी कहा जाए कि जो बायोलॉजिकली एक्टिविटी होती है वहां पे को, जो कॉन्जुगेटेड एंजाइम्स होते हैं वो ज्यादा ज्यादा वर्क करते हुए नजर आते हैं, इनके बारे में ध्यान देना। आगे बात करेंगे नम, अगले नंबर की, तो यहाँ पे कोएंजाइम और कोफैक्टर्स क्या वर्क करते हैं उनके बारे में थोड़ा बात कर लें। कह रहा है कि coenzyme provide additional chemical reaction functional group based dose present of the amino acid of the apoenzyme. कह रहा है कि जो कोएंजाइम्स होते हैं, क्या होते हैं, जो कोएंजाइम्स होते हैं उनके जो फंक्शनल ग्रुपिंग होती है, क्या जो कोएंजाइम्स होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं क्या एडिशनल केमिकल रिएक्शन, यानी ढेर सारे अतिरिक्त केमिकल रिएक्शंस को वो लगातार क्या करते हैं हमको प्रदान करते हैं, और उनकी जो प्रतिक्रियाशीलता होती है वो उनके फंक्शनल ग्रुप पे डिपेंड करती है। क्या करती है, उनकी जो क्रियाशीलता होती है, एक्टिविटी होती है, फंक्शनैलिटी होती है, वो उनके फंक्शनल ग्रुप पे कहीं ना कहीं काम करता है, क्योंकि उनमें फंक्शनल ग्रुप पाया जाता है। ठीक, ये चीज ध्यान देना। अब क्या कह रहा है अगला, अगला कह रहा है यहाँ पे कि ऑल इधर small organic molecules of inorganic ions, यानी जो आ, हमारे पास कोएंजाइम एंड कोफैक्टर्स होते हैं, क्या एंजाइम होते हैं, कोएंजाइम और Cofactor होते हैं, या तो इसमें छोटे सॉरी इसमें क्या होते हैं, छोटे कार्बनिक मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं या फिर उनमें ऑर्गेनिक आयंस पाए जाते हैं। बात करेंगे metal ions often act additional cofactor, यानी Cofactor के साथ कौन कौन जुड़ सकता है, यहाँ पे जिंक आयन जुड़ सकता है, मैग्नीशियम आयन जुड़ सकता है, यहाँ पे मैग्नीज आयन जुड़ सकता है और यहाँ पे आयरन का फेरस आयन जुड़ सकता है। यानी ये चार आयन मेटल आयन आपस में जुड़ते हैं किसके साथ, प्रोटीन के साथ। जब ये चारों आयंस में से किसी कोई एक आयंस हमारे प्रोटीन के साथ जुड़ेगा तो हम उन्हें क्या बोलेंगे, हम उन्हें Cofactor का नाम देते हैं। क्या बोलते हैं उन्हें, हम लोग Cofactor का नाम देते हैं। और इनके बीच हमारे बाउंड डायरेक्टली और द एंजाइम, यानी ये डायरेक्टली क्या करते हैं, एक एंजाइम के साथ अटैच होते हैं या कोएंजाइम के साथ अटैच होते हैं। ये लाइन याद रखना। आगे बात कर रहा है यहाँ पे कोएंजाइम, किसकी बात कर रहा है, कोएंजाइम की, स्पेशली कोएंजाइम की बात कर रहा है। कह रहा है ये स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, भैया एक छोटे से ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक्टिंग एज यहाँ पे cofactor in the conjugated enzyme, ठीक, मतलब ये लगातार एक्टिविटी करते हैं कहाँ पे, कॉन्जुगेट एंजाइम के साथ बना, बनाते हैं तब। Coenzyme are derive for vitamin and vitamin derives, यानी जो कोएंजाइम्स होते हैं उनको हम लोग डिराइव करते हैं विटामिन और विटामिन से डिराइव जो मटेरियल होते हैं उनसे। खासकर बोल रहा है many vitamin act as coenzyme, example में बात कर रहा है विटामिन बी। जो विटामिन बी होते हैं, क्या विटामिन बी होते हैं, खासकर जितने भी कोएंजाइम्स होते हैं वो विटामिन बी से ही डिराइव होते हैं, ज्यादातर विटामिन बी से डिराइव होते हैं। ये नोट मिलॉर्ड, ये पीपीटी नंबर नाइन से नोट किया जाए। क्या किया जाए? पीपीटी नंबर नाइन से नोट किया जाए कि बताओ कि कोएंजाइम को बनाने में सबसे ज्यादा विटामिन कौन यूज होता है, तो विटामिन बी यूज होता है। इसके बारे में आप बताएंगे। वहीं बात करेंगे नंबर अगले की, यहाँ पे एंजाइम के नॉमेनक्लेचर की बात कर रहा है भैया। किसकी बात कर रहा है? एंजाइम की नॉमेनक्लेचर की बात कर रहा है। तो क्या ध्यान देंगे, बोलेंगे यहाँ पे अगला पीपीटी नोट करना, नॉमेनक्लेचर ऑफ एंजाइम। कह रहा है कि enzyme are named according to type of reactions, यानी जो इनके नाम होते हैं, इनके जो नाम लिखे जाते हैं वो टाइप ऑफ रिएक्शंस पे डिपेंड करते हैं, किस टाइप का रिएक्शन हो रहा है, ठीक, वो कैटलाइज्ड हो रहे हैं, क्या कैटलाइज्ड हैं कि वो सबस्ट्रेट के रूप में काम कर रहे हैं, ठीक। तो सबस्ट्रेट क्या होते हैं पहले उनके बारे में बात कर ले। The react open with the specific enzyme act, क्या स्पेसिफिक एंजाइम एक्ट, यानी जब हम लोग एंजाइमों का नामकरण करते हैं, क्या करते हैं, जब हम लोग एंजाइमों का नामकरण करते हैं तो उस समय क्या बोल रहा है कि उनके नाम के द्वारा हम लोग ये देखा जाता है कि उनमें सबस्ट्रेट कैसा है। सबस्ट्रेट का मतलब होता है अभिकारक, यानी रिएक्टेंट जिस पर विशेष एंजाइम काम करता है। तो कभी भी सबस्ट्रेट के बारे में कोई पूछे, किसके बारे में, सबस्ट्रेट के बारे में कोई पूछे, व्हाट इज सबस्ट्रेट और इन रिलेटिव मटेरियल्स एंजाइम्स, तो कभी भी आपसे बारे में पूछे कि बताओ भाई कि सबस्ट्रेट क्या है, व्हाट इज सबस्ट्रेट, ठीक, इन बायोलॉजिकली केमिकल बायोकेमिकल रिएक्शंस, या तो कभी भी पूछा जाए ऐसे क्वेश्चन तो आपको एक लाइन याद होना चाहिए कि जो सबस्ट्रेट होते हैं उनको किसी भी बायोकेमिकल रिएक्शंस में जो रिएक्टेंट होते हैं उन्हें हम सबस्ट्रेट का नाम देते हैं। क्या बोलते हैं उन्हें? सबस्ट्रेट का नाम देते हैं। और ध्यान देना एंजाइम जो होते हैं वो खासकर सबस्ट्रेट पे ही वर्क करते हैं। क्या करते हैं? सबस्ट्रेट पे ही वर्क करते हैं। कि जैसे हमारे कुछ सबस्ट्रेट के एग्जांपल ले लो, यहाँ पे दिया गया होगा, हमारे पास इमाइलेज हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे? इमाइलेज हो जाएंगे, ठीक। तो ध्यान देना इमाइलेज और बाकी चीजों पे, तो जितने भी हमारे सबस्ट्रेट हैं, क्या सफिक्स ऑफ एंजाइम, इसमें एस ग्रुप लगता है, किसमें एस ग्रुप लगता है, ठीक। सबस्ट्रेटों में एस ग्रुप हम लोग कहीं ना कहीं यूज करते हैं। तो कैसे बोल रहा है, लैक्टेस बोल रहा है, इमाइलेस बोल रहा है, लाइपेज बोल रहा है, प्रोटीएस बोल रहा है। और यहाँ पे जितने भी एंजाइम्स हैं जो हमारे कहीं ना कहीं अ, हमारे बॉडी में वर्क करते हैं न्यूट्रिएंट मटेरियल के रूप में, ठीक, हम उन्हें क्या बोलते हैं, हम उन्हें एस ग्रुप लगा के वर्क करते हैं। यानी डायरेक्टली किसी भी केमिकल पे, किसी भी सबस्टांस पे यदि वर्किंग होने लगे तो हम उन्हें एस ग्रुप लेते हैं। इनको मैं डिटेल पढ़ाऊंगा तो काफी अच्छा नजर आएगा। वहीं बात करते हैं यहाँ पे और same digestive enzyme have this suffix का यूज करते हैं वहां पे इन, ठीक, जैसे पेप्सिन और ट्रेप्सिन, आ, ये में रेनिन आ जाएगा, आ, यहाँ पे काइमोट्रिप्सिन की बात कर रहा है, ठीक। इनमें हम लोग कहीं ना कहीं यूज करते हैं उनके फंडामेंटल पार्ट्स को, ठीक। पहले हम लोग इसके एंजाइम्स के बारे में स्टडी करेंगे तो आपको बताऊंगा डिटेल, बस इतना रख लो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। उसके बाद हम लोग प्रीफिक्स यूज करते हैं। यहाँ पे किसकी बात करते हैं, हम प्रीफिक्स यूज करते हैं कब, जो उत्प्रेरक की प्रतिक्रिया के प्रदर्शन होती है तब। यानी अभी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, ठीक, सफिक्स यूज करेंगे कब, जब हम लोग किसी भी रिएक्टेंट पे काम करेंगे तब। और प्रीफिक्स यूज करेंगे कब, जब हमारा chemical reaction, biologically chemical reaction हो रहा होगा तब, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे डिनोटेड कर रहे हैं, डिनोटेड करने की बात कर रहा है टाइप ऑफ केमिकल और रिएक्शंस ऑफ एंजाइम कैटालिसिस, यानी हम लोग एंजाइम जो हमारा कैटालिसिस की तरह काम करेगा तब की बात कर रहा है। जैसे ऑक्सीडेज एंजाइम यानी रिडक्शन की एक्टिविटी होगी तब उन्हें ऑक्सीडेज बोलेंगे। हाइड्रोलेज की बात कर रहा है तो हाइड्रोलेज एंजाइम कब, additional water to break on यहाँ पे कंपोनेंट्स इनटू टू पार्ट्स, यानी कहीं ना कहीं हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोलाइज एंजाइम किसको बोलते हैं, जब हम कभी भी एडिशनल वाटर किसी भी रिएक्शंस में यदि वाटर लगा है, यदि हम उसको निकाल रहे होंगे तो इन्हें हम लोग हाइड्रोलेज एंजाइम के नाम से जानेंगे। पानी का जोड़, पानी के लिए जोड़ना, ठीक, हाइड्रोलेज एंजाइम। आगे देखो यहाँ पे कुछ है नहीं, आगे बोल रहा है substrate identity identity is often used together with the reactions type, यानी कहीं ना कहीं हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे सबस्टेंस की पहचान करते हैं और वहां पे हम लोग इनके रिएक्शंस को कराते हैं। जैसे पायरुवेट और कार्बो क्या कार्बोक्सिलेट बोलते हैं, तो कभी भी पायरुवेट कार्बोक्सिलेट की बात करें, ठीक, क्या करें, पायरुवेट कार्बोक्सिलेट की बात करें, या यहाँ पे लैक्टेट किसकी बात कर रहा है, लैक्टेट हाइड्रोजिनेस की बात कर रहा है। ये कब हम करेंगे, जब हमारा रिएक्शंस के टाइप होंगे उन पे, यानी जो हमारे रिएक्टेंट की कैटेगरी होगी और रिएक्शन की जो कैटेगरी होगी उनकी बेसिस पे हम उनका नाम देंगे। यानी पायरुवेट एसिड और कार्बोक्सिलेट वहां पे लग रहा है तो दोनों को मिलाने के बाद हम लोग एस ग्रुप यानी हम लोग कहीं ना कहीं प्रीफिक्स के रूप में यूज करते हैं उनके कैटेगरी को, ठीक, उनके रिएक्शंस को, टाइप को, ये चीज याद रखना। ये देखो हमारे पास कुछ एंजाइम की एक्टिविटी है, छह मेजर पार्ट्स हैं एंजाइम के जो आपको दिखाई दे रहे होंगे। कह रहा है छह major class of enzyme based on the type of reaction and catalyse the they catalyse, ठीक। तो यहाँ पे एंजाइम की क्लासेस के बारे में बात कर रहा है और यहाँ पे रिएक्शंस की बात कर रहा है और यहाँ पे एंजाइम के मेटाबॉलिज्म है। तो मैं इसको दोनों को पढ़ा दे रहा हूँ, इसको आप पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट अब यहाँ कर लो, मैं पीछे हट गया, आपको दिख रहा होगा, ठीक। आगे बात कर रहा है, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे किसकी, यहाँ पे ऑक्सी, किसकी बात करेंगे। देखो ऑक्सी का नाम जहां भी हम लेते हैं तो उसका मतलब यही समझ में आता है कि भैया ऑक्सी जब आ रहा है, क्या आ रहा है, ऑक्सी आ रहा है, तो ऑक्सी का मतलब ही यहाँ से ले लेते हैं कि भैया इसमें ऑक्सीडेशन कहीं ना कहीं होगा। क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो, तो ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन की एक्टिविटी होती है जिसको रिडक्शन कहते हैं। और यहाँ पे ट्रांसफरेज एंजाइम आते हैं तो ये ट्रांसफर करते हैं, ट्रांसफर ए फंक्शनल ग्रुप of one molecules to another, यानी एक मॉलिक्यूल्स के जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं उसको चेंज करते हैं। हाइड्रोलेस एंजाइम की बात करेंगे, हाइड्रोलिसिस रिएक्शन जितने भी होते हैं उनमें हाइड्रोलेस, देखो कभी भी हाइड्रोले हाँ हाइड्रोलिसिस कराना है वहां पे हाइड्रोलेस या हाइड्रोलिसिस हो रहा है किसी हमारे बॉडी में, वहां पे हाइड्रोलेस एंजाइम ऊपर रख दो, रट्टा मारने की जरूरत पड़े नहीं करेगी आपको। लाइस लाइस की बात कर रहा है, लाइस की बात कर रहा है, तो यहाँ पे एडिशनल करेंगे किसके साथ, या रिमूव करेंगे एटम को टू डबल बॉन्ड, यानी डबल बॉन्ड से एटम को रिमूव करना है या एडिशन करना है तो हम लोग यहाँ पे लाइस की बात करेंगे। उसके बाद आइसोमेरेज की बात करेंगे। कब आइसोमेरेज का मतलब होता है आइसोमेराइजेशन रिएक्शंस, जितने भी आइसोमेरेशन रिएक्शंस होते हैं उन समय में हम आइसोमेरेज की बात कर रहे हैं। लाइगेस की बात कर रहा है, लाइगेस कब, जब हमको सिंथेसिस रिएक्शन कराना हो, क्या कराना हो, सिंथेसिस यानी जोड़ना हो, ठीक, मतलब ए और बी को यदि जोड़ना हो और ए बी बनाना हो तब हम लोग क्या करेंगे, लाइगेज एंजाइम, दो लोगों को जोड़ेंगे, कपलिंग रिएक्शंस कराएंगे तब। यहाँ joining of two molecules into one, यानी दो मॉलिक्यूल्स जोड़ के वन बनाएंगे और न्यू केमिकल बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। ध्यान देना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कभी-कभी पूछता है आईएमपी में या फिर ये एमसीक्यू में कि बताओ भाई ऐसा कौन सा एंजाइम है जो न्यू टाइप के केमिकल बॉन्ड बनाता है, वो हमारा लाइगेज एंजाइम। ये चीज ध्यान देना, ये कपलिंग रिएक्शन करना कर, करता है और ये विथ एटीपी हाइड्रोलाइज यानी एटीपी को बाहर निकालता है, यानी ये एटीपी को बाहर निकालता होगा। ये मेटाबॉलिज्म है, पढ़ लेना, ठीक। आगे एंजाइम एक्टिव साइट या एंजाइम की एक्टिव साइट्स क्या होती हैं, इनके बारे में आज देखा जाएगा। बात करेंगे एंजाइम की एक्टिव साइट पहले होता क्या है इसके बारे में बात करें कि जो एंजाइम होती है वो स्पेसिफिक प्रोटीन, क्या स्पेसिफिक प्रोटीन की बात कर रहा है, specific protein of an enzyme, locations की बात कर रहा है, when substance bond will it undergoes of chemical reactions. चलो ठीक है, इसके कहने का मतलब क्या है कि जो हमारे जब सबस्टांस एंजाइम, क्या जो सब जब सबस्टांस क्या करते हैं, एंजाइम सक्रिय साइट पर एक केमिकल को बांधता है, एक एंजाइम को बांधता है, यानी सबस्टांस के साथ जब हमारा केमिकल लगेगा, जब जुड़ेगा, वहां पे बात कर रहा है, तो जैसे ही जुड़ता है क्या करता है, जैसे ही जुड़ता है, जुड़ने के बाद ये एक कम्प्लेक्स फॉर्म क्रिएट करता है। क्या करता है, कम्प्लेक्स फॉर्म क्रिएट करता है। और ये कम्प्लेक्स फॉर्म बॉन्ड जो होता है, क्या होता है, जो कम्प्लेक्स बॉन्ड होता है वो कहीं ना कहीं एक रासायनिक केमिकल रिएक्शन से गुजरता है। क्या करता है, एक रासायनिक केमिकल रिएक्शन से गुजरता है। और यहाँ पे देखा जाता है कि जितने भी एक्टिवेशन साइट्स होते हैं, क्या होते हैं, जितने भी एक्टिवेशन साइट्स होते हैं द्वितीयक या तृतीयक द्वारा गठित होते हैं, यानी ये कहीं ना कहीं सेकेंडरी एंड जब टर्शियरी प्रोटीन से बने होते हैं तो यहाँ पे एक थ्री डी केविस जैसी, कैसी थ्री डी कैविटी जैसी या केविस जैसी और एक कैविटी बनती है। और ये कैविटी कब बनेगी, जब हमारे पास प्रोटीन की सेकेंडरी एंड टर्शियरी स्ट्रक्चर्स होते हैं तब की बात कर रहा है, उसके पहले नहीं। अगला बात कर रहा है नंबर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ बात करें, इस पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पे कह रहा है कि अ, जितने भी हमारे एंजाइम्स होते हैं, क्या होते हैं, जितने भी एंजाइम्स होते हैं वहां पे आ, देखा जाए तो केविस की बात कर रहा है, केविस formed of form the folding of the proteins, यानी ये कहीं ना कहीं प्रोटीन्स के फोल्डिंग करने में काम करते हैं, उनको फराक बनाते हैं ताकि वो सही तरीके से जुड़ सके और अच्छे तरीके से काम करें। एका बॉन्डिंग क्लिप्ट क्या होता है बेटा, एटब एका बॉन्डिंग क्लिप्ट, ये भी याद रखना। ये एंजाइम जो होते हैं वो मोर मतलब एक साइड से अधिक जब साइड बनाते हैं, क्या बनाते हैं, only one activity site, more than only one activity site. जब एंजाइम एक या एक से अधिक साइड बनाते हैं हम उन्हें एका बॉन्डिंग क्लिप्ट के नाम से जानते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्या ये नोट कर लेना, ये आपको देखने के लिए कहीं नहीं मिलेगा। एका बॉन्डिंग साइट मतलब जो एंजाइम्स होते हैं one and two one more जब एक्टिवेशन साइट्स को बनाते हैं तब जाके ये एक्टिविटी देखने के लिए मिल जाती है। ओके, ये चीज याद रहेगा। आगे बात कर रहा है, ठीक, अगला बोल रहा है कि the amino acid R group, R मतलब साइड चैन की बात कर रहा है, ठीक, मतलब जो हमारे आर यानी side chain in the active sites in the importance for यहाँ पे डिटरमाइनिंग की बात कर रहा है, डिटरमाइनिंग एंड जो स्पेसिफिसिटी होती है ऑफ सबस्ट्रेट, यानी कहने का मतलब यहाँ पे क्या है कि जब हमारे पास सक्रिय जो साइट्स होती है, जो एक्टिवेटेड साइट्स होती है, ठीक, वो अमीनो एसिड के जब हमारे साइड चेन की महत्व साइड चेन से जुड़ती है तो ये कहीं ना कहीं हमारे सबस्ट्रेट्स की जो विशेषता होती है उसका निर्धारण करती है। क्या करती है, इसकी विशेषता को निर्धारित करती है कि भैया आप जो जुड़े हो, जो आप सबस्ट्रेट लेके आए, सबस्ट्रेट लेके आए हो, कितना बड़ा है, कैसा है, किसके बारे में क्या नेचर्स है, सबको कहीं ना कहीं ये बता रहा होगा। ठीक, आगे हम लोग एंजाइम की सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स की बात करें कि एंजाइम में सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स क्या होता है। कहता है कि जब हमारे पास when the substrate bond to the enzyme active sites on enzyme, यानी जब एंजाइम में हमारे सबस्ट्रेट्स का जो बॉन्ड लगता है किसके साथ, यहाँ पे एंजाइम एक्टिव कंडीशंस में हम इन्हें सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तो नाम ध्यान देना, सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स किसको बोलते हैं, जब हमारा सबस्ट्रेट बॉन्ड की सहायता से एक्टिवेशन होने के बाद एंजाइम से जुड़ जाता है तो हम उन्हें enzyme sorry sorry substrate complex का नाम से जानते हैं। सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स फॉर्म टेम्परेरी होती है। क्या होती है, सबस्ट्रेट जैसे मान लो, ठीक, ये हमारा सबस्ट्रेट है, क्या है, ये हमारा सबस्ट्रेट है, ये सबस्ट्रेट है। सबस्ट्रेट का मतलब क्या है, ये किससे जुड़ेगा, ये जुड़ेगा एंजाइम एक्टिविटी से। क्या करेगा, एंजाइम की बात कर लो, ये बात करेगा एंजाइम एक्टिव साइट से। जब हमारे पास एंजाइम की एक्टिव साइट्स लगेगी, ठीक, तो इनको जोड़ने के बाद हमारा बनेगा यहाँ पे क्या, यहाँ पे बनेगा सबस्ट्रेट। क्या बनेगा, सबस्ट्रेट और कॉम्प्लेक्स की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? कॉम्प्लेक्स की बात कर रहा है। यानी सबस्ट्रेट को जोड़ लेंगे हम लोग और एंजाइम एक्टिव जो साइट्स होगा उसको जोड़ने के बाद हमारे सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा। और ये केवल टेम्प्रोरी होता है, केमिकल रिएक्शंस के बाद इनमें कोई भी महत्व नहीं रहता। मैं जब आपको पूरा एंजाइम मॉडल पढ़ाऊंगा, यहाँ पे की एंड लॉक मॉडल पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा, तो वहां पे आप समझ सकते हो। ठीक, अलाउ होते हैं सबस्ट्रेट रिएक्शन आगे केमिकल रिएक्शन कराने में वो फास्टर, यानी ये इसलिए बनाते हैं। ठीक, ये सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इसलिए बनते हैं ताकि हम लोग केमिकल रिएक्शंस को अच्छे से तेजी से करा सके और उनके बारे में जान सकें। अब बात करते हैं एंजाइम के कुछ स्पेशल विशेषताओं के बारे में। किसके बारे में? एंजाइम की विशेषताओं के बारे में बात करते हैं। ठीक, तो स्पेसिफिसिटी की बात कर रहा है और यहाँ पे बात करें तो enzyme will catalyse particular reactions of only one substrate. Substrate substrate का मतलब यहाँ पे कह रहा है पर्टिकुलर रिएक्शंस, यानी एंजाइम जो होते हैं किसी भी एंजाइम किसी भी केमिकल रिएक्शंस पे या बायोकेमिकल रिएक्शंस पे कैटालाइज की तरह काम करते हैं, वो भी पर्टिकुलर रिएक्शंस में। ठीक, और मोस्ट रिएक्टिविटी या रजिस्ट्रेटिव ऑल जितने भी उनके कैटेगरी की बात करें कि जितने भी हमारे एंजाइम्स होते हैं वो कहीं ना कहीं जब रिएक्शंस कर रहे होते हैं तो उनमें विशेष योग्यता होती है। क्या होती है? विशेष योग्यता होती है। और योग्यता इतनी अच्छी होती है, क्या होती है? योग्यताएं इतनी अच्छी होती है कि दूसरे किसी केमिकल रिएक्शन बगल में हो रहा उनके साथ कोई भी रिएक्शन वो नहीं करते हैं। क्या करते हैं? कोई भी रिएक्शन नहीं करते। ये चीज ध्यान देना। अगला कह रहा है कि आ, यहाँ पे नॉट कॉमन, यानी समान नहीं है। क्या नहीं है? यहाँ पे कैटालेज में हाइड्रोजन और पेरोक्साइड के लिए विशेष विशेषताएं होती हैं। यानी जब हमारे पास कैटालेज एंजाइम होते हैं, क्या होते हैं? कैटालेज एंजाइम होते हैं, उनमें हाइड्रोजन पेरोक्साइड के लिए यानी एच टू ओ टू के लिए विशेष कंडीशन दिए जाते हैं। ठीक, और हमारे पास यूरिएज का जो कैटालाइज होते हैं, ओनली वन जो हाइड्रोलिसिस ऑफ यूरिया, यानी यूरिया का जब हाइड्रोलिसिस करते हैं वहां पे यूरिएज यूरिएज कैटालाइज लगता है, उस समय हमको इसकी विशेष भूमिका हमारे बॉडी में काम कर रही होती है। क्या करती है? काम कर रही होती है। या फिर यूरिया के लिए, यानी यूरिया के लिए यूरिया के जो हाइड्रोलिसिस को प्रेरित करता है ताकि वहां से हाइड्रोले हाइड्रोलिसिस की एक्टिविटी को सही तरीके से कराया जाए। ये चीज ध्यान देना। अब ग्रुप की विशेषताओं की बात कर रहा है कि भैया ग्रुप कैसे होते हैं। कहता है जब the enzyme will act only the similar substance that have the specific functional group, यानी जो हमारे एंजाइम्स होते हैं वो सिमिलर सबस्टांस के केवल उनके फंक्शनल ग्रुप के साथ अटैच होता है, मतलब अटैक करता है, एक्टिव साइट के साथ जुड़ता है, बाकी ऐसा कोई भी उनमें एक्टिविटी देखने के लिए नहीं मिलता। बात करेंगे यहाँ पे और कार्बोक्सी पेप्टाइड्स के बारे में। ठीक, क्लीवेज अमीनो एसिड, यानी अमीनो एसिड जब क्लीवेजिंग करने का काम करते हैं, one at one form the carbonyl and of the peptide chain, यानी केवल कार्बन पेप्टाइड चैन से वो केवल कार्बोनिल समूह को अलग करने का काम करते हैं, बाकी वो कोई काम नहीं करेंगे। ठीक, आगे बात कर रहा है जो हेक्सिनेज होते हैं या हेक्सोनेज होते हैं वो add a phosphate group and hexose, यानी उनका काम क्या होता है, केवल एडिंग का होता है, केवल एक फास्फेट ग्रुप जो होते हैं वो ऐड करते हैं, तो हम लोगों ने हेक्सोकाइनेज एंजाइम का नाम देते हैं हेक्सोज में। ठीक, तो ये काफी बेसिक चीजें हैं जो आपको पढ़ाई गई होंगी। लिंकेज विशेषताओं की बात कर रहा है, कैसे जुड़ते हैं, उनकी गठबंधन कैसे होती है। कह रहा है कि the enzyme will be act particular type of chemical reaction bond, यानी केमिकल बॉन्ड से जब वो रिएक्शन करते हैं, ठीक, और इनके साथ उनके जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं केवल उन्हीं से वो रिएक्शन करते हैं, बाकी किसी से रिएक्शन नहीं करते, बाकी किसी का परवाह भी नहीं करते कि आप कैसे हो कैसे नहीं। उनका टारगेट पॉइंट्स होता है, टारगेट बॉन्ड होता है, और वो टारगेट बॉन्ड पे ही लगातार काम कर रहे होते हैं। ठीक, उसके बाद बोल रहा है कि the most general of enzyme specificity, कहने का मतलब है कि जो एंजाइम की विशेष कैटेगरी होती है, खासकर हम बात करें और फास्फेट जो हमारे पास क्या होता है, फास्फेट होते हैं, फास्फेट हाइड्रोलाइज फास्फेट जो होते हैं वो specially ester bond in all type of phosphate ester, यानी कहने का मतलब क्या है इनका कि ये भाई साहब हमारे क्या बनाते हैं, ये सभी प्रकार के जो फास्फेट एस्टर होते हैं उनमें फास्फोरस हाइड्रोलाइज फास्फेट की तरह काम करते हैं और एस्टर बॉन्ड को ये लगातार तोड़ते रहते हैं। ठीक, उसके बाद हम काइमोट्रिप्सिन बॉन्ड की बात करें, अगला कह रहा है कि काइमोट्रिप्सिन यहाँ पे catalyse the hydrolysed hydrolysis of peptide bond, यानी कहने का मतलब है कि जो हमारे पास काइमोट्रिप्सिन और पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं उनको ये हाइड्रोलाइज करने का काम करता है। क्या करता है, हाइड्रोलाइज करने का काम करता है। आगे हम लोग स्टीरियोकेमिकल विशेषताओं की बात करते हैं। यहाँ पे जब स्टीरियोकेमिकल रिएक्शंस की बात करते हैं तो स्टीरियो आइसोमेरिज्म में काम करते हैं। ये क्या करते हैं, स्टीरियो आइसोमेरिज्म में काम करते हैं। यदि उनका अमीनो एसिड का डी और एल फॉर्म होता है, क्या होता है, लियो रोटेटरी और डेस्ट्रो रोटेटरी जब वर्किंग में अमीनो एसिड होते हैं वहां पे ये स्पेसिफिक जो एंजाइम्स होते हैं वो स्पेसिफिक कंडीशंस पे ही उनके साथ काम करते हैं। ये डी और यहाँ पे डेस्ट्रो रोटेटरी के लिए आए हैं तो डेस्ट्रो रोटेटरी के लिए काम करेंगे, यदि लीवो रोटेटरी के हैं तो लीवो रोटेटरी के लिए काम करेंगे। ये चीज आप ध्यान देना, इनमें कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक, आगे यहाँ पे बात कर रहा है कि factor affecting factor affecting enzyme activity, यानी एंजाइम एक्टिविटी में ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो लगातार काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग मेजर करते हैं यदि रेट को, उनके एंजाइम के कन्वर्टिंग पॉइंट्स को, सबस्ट्रेट को और प्रोडक्ट को और बायोकेमिकल रिएक्शंस को, सारे तरह को देखा जाए तो फोर टाइप्स के क्या मिलते हैं, फैक्टर इफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी मिलते हैं। नंबर फर्स्ट, यहाँ पे हमको टेम्परेचर मिल जाएगा, हमको दूसरा प्रेशर मिल जाता है, तीसरा सबसे बड़ी चीज है हमारे पास सबस्ट्रेट मिल जाएंगे कि उनका कंसंट्रेशन क्या है, सबस्ट्रेट का कंसंट्रेशन क्या है और एंजाइम कंसंट्रेशन क्या है। ठीक, एंजाइम की कंसंट्रेशन क्या है। ये चार फैक्टर होते हैं जो लगातार काम कर रहे होते हैं। क्या ये चार फैक्टर होते हैं, स्क्रीनशॉट कर लेना ताकि आप बाद में नोट्स बना सको सही तरीके से। इन चारों फैक्टर के बारे में हम यदि पढ़ाना चले, पढ़ाने स्टार्ट करें तो चार दिन पाँच दिन लग जाएगा, एक एक दिन लगता है एक एक पॉइंट्स को पढ़ाने में, तो काफ़ी लंबे हैं, कभी फुर्सत में आएंगे तो आपको सारे बच्चों को जो एमएससी वाले बच्चे हैं उनको मैं ये पूरा कंप्लीट कराऊंगा, ठीक। तो आज का ये सेशन छोटा सा था, लेकिन हमको जहां तक लगता है कि आपको महत्वपूर्ण जानकारियां इस पूरे वीडियो में मिला होगा। आपको क्या अच्छा लगा इस वीडियो पार्ट में, क्या बेहतर था, आप क्या आपको गड़बड़ लगा वो भी बताइए, दोनों बताओ, खुल के कमेंट करो ताकि हमको पता चल सके हम, हम हमारी जो लेंथ है वो कहाँ तक जा रही है, हम कहाँ तक आपको समझा पा रहे हैं, ठीक। तो मिलते हैं अगले क्लास में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। आप सभी को जय हिंद।